Hello hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज हम लोग nursing aptitude का लेक्चर नंबर पाँच करेंगे। इस लेक्चर में हम लोग सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा चलाए गए सभी स्कीम को कवर करेंगे, क्योंकि देखिए nursing aptitude में जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा चलाए गए हेल्थ रिलेटेड स्कीम्स या अदर स्कीम्स के बारे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये क्वेश्चन आपके nursing aptitude में भी पूछे जा सकते हैं और समझ लीजिए जीके में भी कुछ पूछे जा सकते हैं। तो उत्तर प्रदेश bsc nursing के लिए ये आप लोगों के लिए बहुत ही आवश्यक है, या अन्य कहीं भी जहाँ पर nursing aptitude पूछा जाता हो, तो आप लोग बिल्कुल भी स्किप ना करिए और लास्ट तक देखिए। इसमें हम लोग संपूर्ण सेंट्रल स्कीम जो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा चलाए जाते हैं उनको कवर करेंगे। तो देखिए सबसे पहला क्या है, हेल्थ से रिलेटेड है, fit India movement. Fit India movement तो देख आप इसका सिंबल भी देख सकते हैं, लोगो। उसके बाद इसका विजन क्या था, discover the new you, discover the new you. ये कब चला था, उनतीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को फिट इंडिया मूवमेंट स्टार्ट किया गया था, उनतीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को, उनतीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को। तो और देखिए इसके बारे में क्या कहा गया है, तो इसका लक्ष्य क्या था, आसान जीवन शैली से लेकर प्रतिदिन दिन प्रतिदिन के जीवन के शारीरिक रूप से सक्रिय तरीके से व्यवहार में परिवर्तन। ये उनतीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस। आप लोग को केवल इतना याद रखना है कि fit India movement, fit India movement कब चला था, उनतीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस। तो आप लोग ये देख सकते हैं। उसके बाद अगला देखिए, अगला क्या है, सुरक्षित मातृत्व आश्वासन। सुरक्षित मातृत्व आश्वासन जिसको सुमन कहते हैं, शॉर्ट फॉर्म बोला जाता है, सुमन योजना। तो आप लोग इसका सिंबल भी देख सकते हैं, सुरक्षित मातृत्व आश्वासन कब चला था, दस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस। दस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को स्टार्ट किया गया था सुरक्षित मातृत्व आश्वासन। इसमें क्या इसका मेन, अ, लक्ष्य क्या था, जैसे देखिए इसका मेन लक्ष्य था, आप लोग देख सकते हैं, मात-, मातृत्व मृत्यु दर एवं शिशु मृत्यु दर में कमी लाना इसका मेन लक्ष्य था। मातृ मृत्यु दर और शिशु मृत्यु दर में कमी लाना इसका मेन लक्ष्य था। उसके बाद आगे देखिए, आगे क्या है, जनधन योजना। जनधन योजना, तो जनधन योजना आप लोग जानते होंगे, इसको कब प्रधानमंत्री जनधन योजना के नाम से भी जाना जाता है। कब स्टार्ट किया गया था, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार चौदह इसकी आरंभ तिथि है, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार चौदह। क्या था इसका, अधिकतर लोगों को बैंकों से जोड़ना जिससे उन्हें बचत का प्रोत्साहन मिल सके। यह मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा संचालित की जाती है। अब तक छियालीस दशमलव दो पाँच करोड़ खाते दिसंबर दो हज़ार बाईस तक अनुमानित खोले गए हैं। इस योजना में जीरो बैंक बैलेंस से आप खाता खोल सकते हैं। तो मेन क्या है, जनधन योजना कब स्टार्ट हुआ, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार चौदह। अब देखिए अगला स्कीम क्या है, अगला स्कीम है skill India mission. Skill India mission, skill India mission आप लोग देख सकते हैं, इसका सिंबल क्या है, कौशल भारत कुशल भारत, ये इसका पूरा नाम था स्किल इंडिया, कौशल भारत कुशल भारत। शुरुआत कब हुई? 15 जुलाई 2015 को, 15 जुलाई 2015 को। तो देखिए ये क्वेश्चन जो है ये nursing aptitude में भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्योंकि हेल्थ से रिलेटेड भी काफ़ी स्कीम्स हैं। उसके बाद और किस में, और जीके में भी कुछ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत स्किल इंडिया मिशन चलाया गया था। मंत्रालय कौन था, जैसे मिनिस्ट्री, किस मिनिस्ट्री के द्वारा चलाया गया था? Ministry of skill development and entrepreneurship, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय। उद्देश्य क्या था स्किल इंडिया का मिशन का उद्देश्य गरीब बच्चों के, देखिए गरीब बच्चों के कौशल को उभारना, जिससे उभारना जिन्होंने किसी कारणवश अपनी पढ़ाई को विराम लगा दिया, तो ये इसका उद्देश्य था। तो आप लोगों को मेन क्या याद रखना है, मेन आप लोगों को याद रखना है कि कब स्टार्ट हुआ, इसका उद्देश्य क्या है। उसके बाद देखिए अगला क्या है, make in India, make in India movement. तो आप लोग ये भी देख सकते हैं make in India, make in India 25 सितंबर 2014 को स्टार्ट हुआ। वर्ष 2014 में लॉन्च की गई योजना मेक इन इंडिया का मुख्य उद्देश्य देश को वैश्विक विनिर्माण का कायाकल्प में बदलना, मतलब जो चीज़ें निर्मित हो रही हों वो भारत के अंदर ही निर्मित हों, ये इसका जो है मेन उद्देश्य था। यह पहल दुनिया भर के संभावित निवेशकों और भागीदारों को न्यू इंडिया के नीचे के लिए आमंत्रित करना है। तो मेक इंडिया जो मूवमेंट था ये 25 सितंबर 2014, 25 सितंबर 2014, तो आप लोग डेट याद रख सकते हैं। इसका पीडीएफ भी मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा सकता हूँ। तो देखिए उसके बाद मेक इंडिया मूवमेंट के तहत ये देखिए जैसे यूपी में पूछा भी जा सकता है एक जिला एक उत्पाद, तो यूपी के प्रत्येक ज़िले का अपना एक विशिष्ट उत्पाद है। जैसे आप लोग, मैं प्रयागराज की बात करूं तो यहाँ का मूंज उत्पादन, प्रयागराज का मूंज उत्पादन, सुल्तानपुर अमेठी मूंज उत्पादन, उसके बाद प्रतापगढ़ आंवले के लिए प्रसिद्ध है। तो इसीलिए इसी प्रकार प्रत्येक ज़िले का अपना एक विशिष्ट उत्पाद है, वो इसी के अंतर्गत था। मंत्रालय कौन था? वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय था इसके अंतर्गत। उसके बाद देखिए ये काफ़ी क्वेश्चन पूछा जाता है, काफ़ी पूछा जाता है, आप लोग जानते भी होंगे। दीनदयाल अंत्योदय योजना है, दीनदयाल अंत्योदय योजना ये 25 सितंबर 2014 को स्टार्ट किया गया, 25 सितंबर 2014 को। किसके, कौन से मंत्रालय के द्वारा? Ministry of housing and urban poverty alleviation, government of India. इसका बजट 3000 करोड़ था। इसका उद्देश्य क्या था? इस योजना का उद्देश्य कौशल विकास और अन्य उपायों के माध्यम से आजीविका के अवसरों में वृद्धि करना और ग्रामीण गरीबी को कम करना।
सामाजिक एकजुटता और संस्था विकास, शहरी गरीबों को सब्सिडी, शहरी निराश्रय के लिए आश्रय, मतलब जिनके पास घर नहीं है, ये दीनदयाल अंत्योदय योजना 25 सितंबर 2014, तो आप लोग इसको देख सकते हैं। उसके बाद देखिए स्वच्छ भारत मिशन, ये भी समझ लीजिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 2 अक्टूबर 2014 को नई दिल्ली से इसका, उद्ग-, इसका मतलब प्रारंभ हुआ था स्वच्छ भारत मिशन। तो आप लोग इसको, इसका सिंबल भी देख सकते हैं, स्वच्छ भारत मिशन एक कदम स्वच्छता की ओर, जो एक स्लोगन था। किसके द्वारा, मतलब किस मंत्रालय के द्वारा, किस मिनिस्ट्री के द्वारा इसको प्रारंभ किया गया था? मंत्रालय था पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय। पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय, इसका उद्देश्य क्या था? स्वच्छ भारत का उद्देश्य दिनांक 2 अक्टूबर 2019 तक स्वच्छ एवं खुले में शौच मुक्त का मतलब भारत के प्रत्येक समझ लीजिए ग्रामीण में लगभग व्यक्ति जो है खुले में शौच करते हैं, तो इसका उद्देश्य यही था कि खुले में शौच से मुक्त किया जाए, जागरूकता लाकर और स्वास्थ्य संबंधी, स्वास्थ्य संबंधी शिक्षा के माध्यम से अस्थायी स्वच्छता के प्रति प्रक्रियाएं अपनाना। तो आप लोग देख लीजिएगा 2 अक्टूबर 2014 स्वच्छ भारत मिशन एक कदम स्वच्छता की ओर, मिनिस्ट्री पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय। अब अगला देखिए सांसद आदर्श गांव योजना, ये भी देखिए पूछा जा सकता है। सांसद आदर्श गांव योजना के आ, कब स्टार्ट की गई थी? ग्यारह अक्टूबर 2014। इसके अंतर्गत प्रत्येक सांसद द्वारा एक गांव को गोद लेकर उसका विकास करना था। उसके बाद अगला देखिए, अगला क्या है? मिशन इंद्रधनुष योजना। ये देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये मिशन इंद्रधनुष योजना 25 दिसंबर 2014 को। तो आप लोग इस प्रकार का देखिए सिंबल भी देख सकते हैं। तो 25 दिसंबर 2014 को इंद्रधनुष के सात रंगों को प्रदर्शित करने वाला मिशन इंद्रधनुष का उद्देश्य उन बच्चों को 2020 तक टीकाकरण करना है जिन्हें टीके नहीं लगे हैं। यह डिप्थीरिया, बलगम, टिटनेस, पोलियो, तपेदिक, खसरा और तथा हेपेटाइटिस बी रोकने जैसे सात टीके आंशिक रूप से लगे हैं। तो ये भी पूछा जा सकता है क्वेश्चन में, जैसे जो मिशन इंद्रधनुष 25 दिसंबर 2014 को ये लॉन्च हुआ था स्कीम, इसके अंतर्गत वो सात रोग कौन से थे जिनके टीके से संबंधित ये मिशन लॉन्च किया गया था। तो आप लोग उसमें देख सकते हैं डिप्थीरिया, बलगम, टिटनेस, पोलियो, तपेदिक, खसरा और हेपेटाइटिस बी। उसके बाद फिर अगला एक मिशन चला मिशन इंद्रधनुष 2.0। तो ये प्रभावी वर्ष इसका कब था? 2017। इसमें दो वर्ष से कम उम्र के 90% बच्चों का टीकाकरण कवर करना था। तो ये मिशन इंद्रधनुष 2.0 था। उसके बाद चला मिशन इंद्रधनुष 3.0, मिशन इंद्रधनुष 4.0। तो इसको भी देख लीजिए, मिशन इंद्रधनुष 3.0 था जब ये कब ये चला, इसका प्रभावी वर्ष था 2020-21। इसके अंतर्गत राष्ट्रीय टीकाकरण कार्यक्रम के कवरेज का विस्तार करने के लिए केंद्र सरकार ने फरवरी 2022 में गहन मिशन इंद्रधनुष 3.0 लॉन्च किया। इस मिशन का उद्देश्य असंगठित आबादी तक उनके टीकाकरण के लिए पहुंचना है और साथ ही सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम के तहत सभी उपलब्ध टीकों की पेशकश करना है। उसके बाद मिशन इंद्रधनुष 4.0 चला, जिसका प्रभावी वर्ष 2022 था। और कितने बच्चों को टीकाकरण किया गया? 2.6 करोड़ टीकाकरण किया गया। उसके बाद देखिए और एक स्कीम है पंडित दीनदयाल श्रमेव जयते योजना। पंडित दीनदयाल श्रमेव जयते योजना कब लॉन्च हुआ? 16 अक्टूबर 2014 को। पंडित दीनदयाल श्रमेव जयते योजना, मंत्रालय कौन था? श्रम मंत्रालय। उद्देश्य क्या था? स्थानीय निर्माताओं को प्रोत्साहित करके मेक इन इंडिया योजना को लागू करना इसका उद्देश्य था। उसके बाद देखिए हृदय योजना। हृदय योजना एक चली थी। हृदय योजना का फुल फॉर्म था heritage city development and augmentation योजना। ये 21 जनवरी 2000, ये देखिए 21 जनवरी 2015 से स्टार्ट हुई थी हृदय योजना। देखिए विश्व विरासत स्थलों की देखभाल करना और इन शहरों का आर्थिक विकास करना इसका उद्देश्य था। इसका बजट मंत्रालय कौन था? आवास, आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय। बजट भी 500 करोड़ था। उसके बाद देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ 22 जनवरी 2015 को, 22 जनवरी 2015 को ये स्टार्ट होता है। इस योजना का लक्ष्य लड़कियों की पढ़ा, लड़कियों को पढ़ाई के के जरिए सामाजिक और वित्तीय तौर पर आत्मनिर्भर बनाना है। उसके बाद इसका मंत्रालय कौन था? जैसे देखिए दो तीन चीज़ें पूछी जा सकती हैं। पहला स्कीम, स्कीम कब स्टार्ट हुआ, उसका उद्देश्य क्या था, उसका मंत्रालय क्या है, ये तीन चीज़ें पूछी जाती हैं लगभग। मंत्रालय कौन था? महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय तथा मानव संसाधन मंत्रालय के द्वारा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ 22 जनवरी 2015 को लॉन्च किया गया था। उसके बाद सुकन्या समृद्धि योजना, ये भी आप लोग जानते होंगे। सुकन्या समृद्धि योजना 22 जनवरी 2015 को स्टार्ट हुआ। बालिकाओं के प्रति परिवार के दृष्टिकोण में परिवर्तन, उसके नाम से बचत को प्रोत्साहन करना था सुकन्या समृद्धि योजना। उसके बाद अगला देखिए प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना का ये सिंबल है। मुद्रा का मतलब पूरा फुल फॉर्म क्या है जो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना चलाई गई थी। ये देखिए nursing aptitude के जैसे मतलब कुछ हेल्थ रिलेटेड स्कीम थी, तो मैंने इसको जीके वो क्या कहते हैं nursing aptitude में कवर किया है। बाकी जीके के काफ़ी क्वेश्चन, करंट अफेयर के काफ़ी क्वेश्चन इससे आपके कवर होंगे। मुद्रा, मुद्रा मतलब micro units development and refinance agency limited, 8 अप्रैल 2015 को इसका शुभारंभ किया जाता है। छोटे कार्यों कारोबारियों को पचास हज़ार से लेकर 10 लाख तक ऋण देना। उसके बाद भारत सरकार के सूक्ष्म लघु एवं उद्यम, लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। उसके बाद देखिए उजाला योजना। उजाला योजना देखिए कब की शुरू की गई थी? 1 मई 2015 को। ये मत सोचिए कि ये सब कौन सी स्कीम है, ये सब समझ लीजिए मैंने सभी स्कीमें कवर की हैं। तो आप लोग लास्ट तक जुड़े रहिए और देखिए अभी स्वास्थ्य से रिलेटेड स्कीम जो है नीचे आपको मिलती चलेंगी। तो देखिए उजाला, उजाला योजना, उजाला योजना 1 मई 2015 को स्टार्ट हुआ। बिजली की खपत को कम करने के लिए एलईडी बल्बों का कम मूल्य पर वितरण मंत्रालय, विद्युत मंत्रालय के द्वारा। उसके बाद देखिए अटल पेंशन योजना, अटल पेंशन योजना कब? 9 मई 2015 को इसका जो है शुभारंभ किया गया। पूर्व की स्वावलंबी योजना का विलय करके, मतलब उसको एक स्वावलंब स्वावलंबन योजना था उसको इसी में मिला लिया गया और वित्त मंत्रालय के द्वारा इसका मतलब लॉन्च किया गया। 18 से 60 वर्ष के असंगठित क्षेत्र के लोगों के लिए मासिक पेंशन इसमें देना था। उसके बाद देखिए अगला क्या है, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। जीवन ज्योति बीमा योजना तो ये 9 मई 2015 को लॉन्च किया जाता है। 18 से 50 वर्ष लोगों के लिए 2 लाख का जीवन बीमा 330 रुपये सालाना की प्रीमियम के आधार पर, तो ये इसका था। उसके बाद देखिए ये वित्त मंत्रालय के द्वारा, फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा इस स्कीम को लॉन्च किया गया था। उसके बाद देखिए प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना जिसको आप लोग शॉर्ट फॉर्म में जैसे कहीं पर देखे होंगे, शॉर्ट फॉर्म में P M J J B Y कहा जाता है, P M J J B Y, तो इसका शॉर्ट फॉर्म होता है। ये 9 मई 2015 को लॉन्च किया गया। 18 से 70 वर्ष के लोगों के लिए साधारण बीमा, दुर्घटना बीमा 2 लाख का बारह रुपये प्रतिवर्ष इसमें मतलब देना था। उसके बाद स्मार्ट सिटी योजना, तो ये मत सोचिए कि सभी स्कीम, समझ लीजिए जितने स्कीम अभी 10 वर्ष में चलाए गए हैं हेल्थ से रिलेटेड और अदर्स चीज़ों से रिलेटेड, मैंने सेंट्रल गवर्नमेंट की सभी स्कीमें कवर की हैं। तो आप लोग देखिए स्मार्ट सिटी योजना 25 जून 2015, 2015 से 2020 तक देश के 100 चुने हुए शहरों को स्मार्ट शहर के रूप में विकसित करना। मंत्रालय कौन था? शहरी विकास मंत्रालय। उसके बाद अमृत योजना, अमृत योजना पूरा देखिए इसका फुल फॉर्म क्या है, Atal mission for Atal mission for rejuvenation and urban transformation. 25 जून 2015 को अटल जो है अमृत योजना, अमृत योजना चलाई जाती है। इसका 1 लाख से अधिक जनसंख्या वाले 500 से अधिक शहरों में सभी आधारभूत सुविधाओं का विकास करना। मंत्रालय कौन था? आवासन एवं शहरी विकास मंत्रालय। उसके बाद इसी का दूसरा प्रारूप Atal two point Amrit two point zero launch किया गया, अमृत 2.0 लॉन्च किया गया, ये 1 अक्टूबर 2021 को लॉन्च किया गया। उसके बाद देखिए अगला क्या था, प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी। ये मतलब ग्रामीण और शहरी के लिए अलग था। ये प्रधानमंत्री आवास योजना जो आप लोग अगर सिंबल दे दे देगा तो कैसे समझेंगे। जो प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी था वो तो समझ लीजिए वो इसका, इसका सिंबल ये है, और ग्रामीण में जो है कुछ इस तरह सिंबल बना था।
शहरी कब लॉन्च किया गया था? 25 जून 2015 को। उसके बाद ग्रामीण, ग्रामीण 20 नवंबर 2016 को, 20 नवंबर 2016 को। उसके बाद देखिए digital India mission, digital India mission कब लॉन्च किया गया? डिजिटल इंडिया मिशन जो है 1 जुलाई 2015 को। सभी सरकारी सेवाओं को इलेक्ट्रॉनिक तरीके से जनता तक पहुंचाना या उपलब्ध करवाना मंत्रालय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा। उसके बाद देखिए अब आगे देखिए कौन सा है, आगे है स्वर्ण मौद्रीकरण योजना। तो 5 नवंबर 2015 को घरों एवं अन्य संसाधनों में निष्क्रिय पड़े सोने को उत्पादक कार्यों में लगाना मंत्रालय वित्त मंत्रालय। उसके बाद अगला देखिए उदय, उदय पीएम उदय। तो इसका पीएम उदय आप लोग जानते ही होंगे कि 2015 में इसका स्टार्ट हुआ। सार्वजनिक क्षेत्र की बिजली वितरण कंपनियों को घाटे से उबारना था, विद्युत मंत्रालय के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। उसके बाद देखिए अगला है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना 18 फरवरी 2016 किसानों का प्रीमियम कम करना जो अपनी खेती के लिए ऋण लेते हैं, ऋण लेते हैं। कृषि एवं विकास किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा इसको स्टार्ट किया गया। अगला क्या है? Startup India, startup India, startup India 16 जनवरी 2016 नए उद्यमों को बढ़ावा देना, स्टार्टअप इंडिया। तो आप लोग इसका सिंबल भी देख सकते हैं, स्टार्टअप इंडिया 16 जनवरी 2016। उसके बाद देखिए अगला क्या है, अगला क्या है, अगला है भा, सेतु भारतम योजना। सेतु भारतम योजना आप लोग देख सकते हैं, सड़कों का एक जाल सा बना हुआ है सेतु भारतम योजना। 4 मार्च सेतु भारतम योजना देखिए कब शुरू किया गया, 4 मार्च 2016 को। राष्ट्रीय राजमार्गों को रेलवे क्रॉसिंग रहित बनाने के लिए ओवर और अंडर ब्रिज का निर्माण करना था इसमें सेतु भारतम योजना में। अब देखिए कुछ लोग कहेंगे इंग्लिश में करवाइए, समझ लीजिए मेन चीज़ें आपको देखना क्या है, स्कीम कब स्टार्ट हुआ और उसका उद्देश्य क्या है, किस मंत्रालय के द्वारा, तो इसमें हिंदी इंग्लिश क्या। तो देखिए अगला क्या है, stand up India. Stand up India 5 अप्रैल 2016 को, स्टैंड अप इंडिया 5 अप्रैल 2016 को अनुसूचित जाति जनजाति तथा महिला उद्यमियों को नई कंपनियां स्थापित करने हेतु 10 लाख से 1 करोड़ तक का ऋण देना। उसके बाद अगला क्या है, ग्रामोदय से भारत उदय। ग्रामोदय से भारत उदय ये एक मिशन था, ग्रामोदय से भारत उदय, जो 14 से 24 अप्रैल 2016 को लॉन्च किया गया था। देश में सही विकास के लिए गांवों का विकास करने पर बल दिया गया था इसमें। उसके बाद अगला क्या है, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। ये पिछली बार भी पूछा गया था, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 1 मई 2016 को इसको लॉन्च किया गया था। गरीबी की रेखा से नीचे के परिवारों के लिए रियायती मूल्य पर एलपीजी का कनेक्शन उपलब्ध करवाना था। पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था।
अगला देखिए कौन सा है, अगला है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 2.0, जैसे प्रधानमंत्री तो उज्ज्वला योजना था, जैसे कुछ स्कीमें जो है जितने लक्ष्य रखा जाता है उतने तक नहीं पहुंच पाती हैं, तो उसका दूसरा फेज या दूसरा चरण स्टार्ट किया जाता है। तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 2.0 10 अगस्त 2021 को इसका भी स्टार्ट हुआ। गरीबी रेखा से नीचे के परिवारों के लिए रियायती मूल्य पर एलपीजी का कनेक्शन उपलब्ध करवाना था। उसके बाद देखिए अगला क्या है, नमामि गंगे योजना। नमामि गंगे योजना 10 जुलाई 2014 को गंगा नदी की स्वच्छता के लिए केंद्रीय जल संसाधन नदी विकास और गंगा कायाकल्प मंत्रालय के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। तो अगला देखिए, अगला क्या है, आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेसवे योजना है। आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेसवे योजना 2017 को स्टार्ट किया गया। ग्रामीण आजीविका मिशन की उपयोजना है मंत्रालय ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा। देखिए कल मैं nursing aptitude का लेक्चर नंबर सिक्स करवाऊंगा। nursing aptitude का लेक्चर नंबर सिक्स, उसमें मैं आपको वो टॉपिक करवाऊंगा जो आपके बायो के दृष्टि से भी इम्पोर्टेंट है, उसके बाद जीके के दृष्टि से भी इम्पोर्टेंट है और आपका nursing aptitude के लिए तो है ही। मैं करवाऊंगा देश में जितने भी बायोस्फीयर रिजर्व हैं, उसके बाद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं, नेशनल पार्क हैं, उन सभी का जितना भी है पूरा एक video में आपको कवर किया जाएगा, पूरा चीज़ें एक video में आपको मिलेंगी, तो उसको ज़रूर देखना। उसके बाद देखिए क्या है ये आप लोग देख लिए। उसके बाद देखिए प्रधानमंत्री सहज बिजली घर योजना, जिसको सौभाग्य के नाम से भी जाना जाता है, 25 सितंबर 2017 को लॉन्च किया गया था। हर घर को बिजली प्रदान करने के लिए योजना थी। उसके बाद अगला क्या है, प्रधान राष्ट्रीय पोषण अभियान 30 नवंबर 2017 को सही पोषण देश रोशन, इसका ये पूरा क्या कहते हैं स्लोगन था। 30 नवंबर 2017 को स्टार्ट हुआ, स्टार्ट हुआ पोषण अभियान। पोषण अभियान तो आप लोग इसको देख सकते हैं। अगला देखिए, अगला देखिए क्या है, अगला क्या है, गोवर्धन योजना। गोवर्धन योजना 1 फरवरी 2018 को स्टार्ट किया गया था। पशुओं के गोबर और खेतों के ठोस अपशिष्ट पदार्थों का कंपोस्ट, बायोगैस, बायो सीएनजी में परिवर्तित करना था। अगला क्या है, वन धन योजना। वन धन योजना, जन धन नहीं है ये, वन धन योजना है। तो देखिए वन धन योजना का क्या था, 14 अप्रैल 2018 को इसको स्टार्ट किया जाता है। वन उपज के लिए प्राथमिक प्रसंस्करण और मूल्य संवर्धन का उपलब्धता सुनिश्चित हो सके, तो इसका ये उद्देश्य था। पीएम आशा, पीएम आशा एक स्कीम थी, आप लोग जानते होंगे। पीएम आशा प्रधानमंत्री अन्नदाता कुछ इसी तरह करके था। प्रधानमंत्री अन्नदाता, देखिए लिखा गया है अन्नदाता सुरक्षा अभियान कुछ करके था, संरक्षण अभियान, प्रधानमंत्री अन्नदाता संरक्षण अभियान बारह सितंबर 2018 को किसानों को उनकी उपज के लिए लाभकारी मूल्य सुनिश्चित करना इस उद्देश्य का, इसका उद्देश्य था, इस स्कीम का उद्देश्य था। उसके बाद देखिए आयुष्मान भारत, देखिए ये हेल्थ से रिलेटेड आ गया है। आयुष्मान भारत विश्व की हेल्थ केयर की सबसे बड़ी योजना है ये आयुष्मान भारत। तो ये ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आयुष्मान भारत विश्व के हेल्थ की सबसे, हेल्थ केयर की सबसे बड़ी योजना है। तेईस सितंबर 2018, तेईस सितंबर 2018 को लॉन्च किया गया। प्रधान सार्वजनिक स्वास्थ्य सुधार और सतत विकास के लक्ष्यों को प्राप्त करना था इसका। और मंत्रालय कौन था? आयुष, आयुष मंत्रालय था। आयुष मंत्रालय का देखिए फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है। आयुष मंत्रालय का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है। ए से होता है आयुर्वेदा, वाई से होता है योगा, यू से होता है यूनानी, यस से होता है सिद्धा, एच से होता है होम्योपैथी। तो ये आयुष मंत्रालय का फुल फॉर्म होता है। उसके बाद अगला देखिए, प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना, तो 12 सितंबर 2019 वृद्धावस्था संरक्षण और लघु एवं सीमांत किसानों को सामाजिक सुरक्षा के लिए स्टार्ट किया गया था। उसके बाद अगला देखिए, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, ये देखिए अलग है, ये है प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना। उसके बाद प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि 24 फरवरी 2019 को स्टार्ट किया गया। भारत सरकार द्वारा देश में छोटे और सीमांत किसानों को प्रत्यक्षता और आय संबंधी सहायता देना मंत्रालय कृषि के द्वारा। उसके बाद देखिए प्रधानमंत्री कुसुम योजना, प्रधानमंत्री कुसुम योजना, कुसुम योजना क्या था देखिए नीचे, कुसुम योजना के तहत ये कब स्टार्ट किया गया था? मार्च 19 में, 2019 में किसानों के लिए सोलर पंप और नवीनीकरण ऊर्जा संयंत्रों की स्थापना करना था कुसुम योजना के तहत। देखिए कुसुम योजना का जो स्लोगन था, it's time to support farmers, it's time to support farmers. उसके बाद अगला देखिए, प्रधानमंत्री गली गरीब कल्याण योजना, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना था, ये कब स्टार्ट किया गया था? 20 अप्रैल 2020, नहीं अप्रैल 2020 को स्टार्ट किया गया था। सरकार द्वारा गरीबों के लिए शुरू की गई एक अन्य वितरण की योजना थी। उसके बाद देखिए जल जीवन मिशन, जल जीवन मिशन आप लोग जानते होंगे। देखिए जल जीवन मिशन, जल जीवन मिशन कब स्टार्ट किया गया था? जल जीवन मिशन 15 अगस्त 2019 को ग्रामीण भारत के सभी घरों में 2024 तक, मतलब इस वर्ष तक व्यक्तिगत घरेलू नल कनेक्शन के माध्यम से जल पहुंचाना, मंत्रालय जल शक्ति मंत्रालय। तो जल जीवन मिशन था 15 अगस्त 2019। उसके बाद अगला देखिए अटल भूजल योजना, अटल भूजल योजना 15 दिसंबर 2019 देश के उन सभी क्षेत्रों में जल संकटग्रस्त क्षेत्रों में भूजल संसाधनों के प्रबंधन में सुधार करना, तो ये अटल भूजल योजना था। उसके बाद अगला देखिए अगला क्या है, स्वामित्व योजना। स्वामित्व योजना क्या है? स्वामित्व स्कीम 24 अप्रैल 2020 को ग्रामीण इलाकों में रहने वाले लोगों को उनकी ज़मीन का मालिकाना हक देना, इसका इसकी इसका मतलब लक्ष्य था स्वामित्व योजना का। उसके बाद देखिए आत्मनिर्भर भारत योजना। देखिए जो भारत से संबंधित हैं कुछ क्षेत्रों में, जैसे उज्ज्वला हो गया, उसके बाद आप लोग देख सकते हैं बेटी पढ़ाओ बेटी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, या हेल्थ से रिलेटेड स्कीम काफ़ी ज़्यादा पूछे जाने के संभावनाएं हैं, और बाकी ये सब भी पूछे जा सकते हैं, तो इसीलिए लास्ट तक ज़रूर देखिए। आत्मनिर्भर भारत योजना 12 मई 2020, जितने भी गरीब और श्रमिक लोग हैं उन्हें आय के साधन प्राप्त कराना है इसका उद्देश्य। उसके बाद अगला देखिए प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना 10 सितंबर 2020 को मत्स्य निर्यात 5 वर्षों में दो गुना करना, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। उसके बाद अगला क्या है, ऑपरेशन ग्रीन योजना 2018 में स्टार्ट किया गया, खाद्य प्रसंस्करण को बढ़ावा देना, ऑपरेशन ग्रीन योजना। उसके बाद आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना 12 नवंबर 2020 को कोरोना संकट में रोजगार रोजगार बढ़ाने के की दिशा में शुरू हुआ। इसके तहत नई नौकरियों का सृजन करना और रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना इसका उद्देश्य था। उसके बाद अगला देखिए, अगला क्या है, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, ये 9 मई 2015 को स्टार्ट किया गया था, इसको देख ही लिया गया। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, देखिए वो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना जैसे हम लोग देखें, ये प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0 है, 15 जनवरी 2021 को लागू किया गया। ऐसे लोगों को रोजगार उपलब्ध मुहैया कराना जो कम पढ़े लिखे या बीच में स्कूल छोड़ देते हैं। उसके बाद देखिए अगला क्या है, जल शक्ति अभियान, catch the rain, catch the rain. अब देखिए कहीं काफ़ी शहरों में ऐसा होता है कि गर्मियों के मौसम में, जैसे अभी हाल ताज में समझ लीजिए बेंगलोर में पानी की इतनी बड़ी समस्या हो गई है। उसी तरह देखिए जल शक्ति अभियान, जल संचय बेहतर कल, इसका स्लोगन था 22 मार्च 2021 को जल संचयन और वर्षा जल का संचय करना इसका उद्देश्य था। उसके बाद देखिए पीएम पी युवा पीएम योजना, युवा पीएम योजना, देखिए दिया गया है पीएम युवा योजना, युवा उद्योग, देखिए क्या लिखा गया है, युवा उद्यमिता विकास अभियान नौ उनतीस मई 2021 को स्टार्ट किया जाता है। उन सभी नवोदित नवोदित लेखकों को बढ़ावा देना, देश की स्वतंत्रता के लिए किए गए बलिदानों का वर्णन किया। उसके बाद देखिए अगला क्या है, हम सुरक्षित सुरक्षित हम सुरक्षित तुम अभियान। ये देखिए अभियान क्या है इसके बारे में, सुरक्षित हम सुरक्षित तुम 8 जून 2021 को कोविड में प्रभावित व्यक्ति के विकास में समग्र सुधार करना। तो देखिए ये काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है, काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये कोविड से रिलेटेड है। तो आठ मई आठ आठ जून 2021 को स्टार्ट किया जाता है।
जान है तो जहान है अभियान, ये वैक्सीनेशन के लिए था। जान है तो जहान है, तो आप लोग इसको देख भी सकते हैं। जान है तो जहान है वैक्सीनेशन के लिए 21 जून 2021 को कोविड टीकाकरण को बढ़ावा देने के लिए स्टार्ट किया जाता है। निपुण भारत कार्यक्रम, निपुण भारत कार्यक्रम 5 जुलाई 2021 को आधारभूत साक्षरता एवं संख्यात्मक के ज्ञान को छात्रों के अंतर्गत विकसित करना इसका उद्देश्य था। उसके बाद देखिए अगला क्या है, पीएम मित्र योजना। पीएम मित्र योजना 6 अक्टूबर 2021 को स्टार्ट किया जाता है। भारतीय टेक्सटाइल का स्तर बढ़ाना और इससे जुड़ो लो, जुड़े लोगों की स्थिति को मजबूत करना था। अगला क्या है, प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना। प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना 13 अक्टूबर 2021 को स्टार्ट किया जाता है युवाओं को रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने के लिए। उसके बाद अगला क्या है देखिए, अगला है स्वनिधि से समृद्धि योजना। स्वनिधि से समृद्धि योजना 1 जून 2020 को स्टार्ट किया जाता है। स्ट्रीट वेंडर्स को कम ब्याज दर और आसान शर्तों पर काम करने के लिए ऋण उपलब्ध करवाने के लिए। उसके बाद अगला देखिए अग्निपथ योजना। अग्निपथ योजना के अंतर्गत अग्निवीर बनते हैं, ये आप लोग जानते होंगे, इसके भी इसका काफ़ी विरोध भी हुआ था। 14 जून 2022 को स्टार्ट किया गया। देश के युवाओं को 4 वर्ष के लिए सेना में भर्ती करा करना इसका उद्देश्य था। उसके बाद देखिए प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना 1 जनवरी 2017 को स्टार्ट किया जाता है। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना 1 जनवरी 2017 को। मातृशक्ति राष्ट्र शक्ति इसका स्लोगन था। महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा संचालित है। गर्भवती एवं स्तनपान कराने वाली महिलाएं इसमें जो है लाभान्वित लाभार्थी हैं, जिनको इस स्कीम के तहत लाभ मिलेगा। उसके बाद अगला देखिए किसान क्रेडिट कार्ड केसीसी योजना उन्नीस सौ अट्ठानबे अगस्त में स्टार्ट किया गया था। लाभार्थी कौन है? छोटे किसान, सीमांत किसान, बटाईदार और पट्टेदार किसान। उसके बाद प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना देखिए कहाँ, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना 25 दिसंबर सन 2000 को स्टार्ट किया जाता है ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा। उसके बाद प्रधानमंत्री देखिए जी वन लिखा गया है, जैव ईंधन वातावरण अनुकूल फसल अवर अवरहेस नरन योजना, नारन योजना, अवेयर अवरहेस नारन योजना। देखिए कुछ क्या लिखा गया है, तो 28 फरवरी 2019 को स्टार्ट किया जाता है। भारत सरकार का लक्ष्य 2023 के अंत तक देश में एथेनॉल का उपयोग दस, दस प्रतिशत तक कम करना। मंत्रालय कौन था? मंत्रालय था पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय था। इसके अंतर्गत ये लॉन्च किया गया। तो देखिए था जैव ईंधन वातावरण अनुकूल फसल अवरहेस नारायण योजना। तो ये देखिए कुछ स्कीम्स थी जिसमें हमें लगता है कि जैसे हेल्थ से रिलेटेड कुछ स्कीमें छूट गई हैं, तो मैं भी आप लोगों को ऊपर हेल्थ से रिलेटेड स्कीम के बारे में देखिए सभी कुछ बता दे रहा हूँ यहाँ पर। तो देखिए आप लोग जानते होंगे एक मिशन था जिसको कहा जाता है national rural health mission, national national rural health mission, national rural health mission, national rural health mission. तो ये कब स्टार्ट किया गया था? ये 2005 को, ये 2005 को स्टार्ट किया गया था। 2005 को कब? 12 अप्रैल को, 12 अप्रैल 2005 को नेशनल रूरल हेल्थ मिशन जो है स्टार्ट किया गया था। इसी के साथ आप लोग ये भी जान लीजिए, राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना, राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना कब स्टार्ट किया गया था? देखिए मैं शॉर्ट फॉर्म लिख दे रहा हूँ, राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना, राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना 2009 को स्टार्ट किया गया था। इसी के साथ आप लोग कुछ और चीज़ें जान लीजिए, जैसे उन्नीस सौ, देखिए I N C, I N C act कब आया था? I N C act कब आया था? I N C act आया था उन्नीस सौ सैंतालीस में। I N C act उन्नीस सौ सैंतालीस में आया था। उन्नीस सौ उनचास में एक्शन में आया, उन्नीस सौ उनचास में एक्शन में आया। उसी के साथ N N M C national nursing midwifery council bill एक था, N N N N M C bill जो है 2023 में आया। N N M C bill national nursing midwifery council bill 2023 में आया। उसी के साथ देखिए वर्ल्ड नर्स डे बारह, बारह मई को मनाया जाता है। World nurse day Florence Nightingale के जन्मदिन पर मनाया जाता है। इसी के साथ देखिए हम आप लोगों को कुछ क्वेश्चन ऐसे करवा भी दे रहे हैं। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या है हम लोगों का, अगला क्वेश्चन हम जैसे देखिए जैसे मैंने बताया कि नेश देखिए मैंने बताया कि national health mission, national health mission, national health mission के अंतर्गत दो मिशन थे। देखिए आप लोग इसी तरह बना भी सकते हैं। नेशनल हेल्थ मिशन के अंतर्गत नेशनल रूरल हेल्थ मिशन था और नेशनल अर्बन हेल्थ मिशन था, नेशनल अर्बन हेल्थ मिशन था। रूरल ये ग्रामीण से, रूरल ये ग्रामीण के लिए था, अर्बन ये शहरी के लिए था। ये 12 अप्रैल 2005 को लॉन्च होता है, 12 अप्रैल 2005 को, 2005 को, जबकि ये 2013 को ये स्कीम लॉन्च होता है, 2013 को ये लॉन्च होता है। तो देखिए ये कुछ हमारे स्कीम्स थे सेंट्रल गवर्नमेंट के, जो भी छूटा हो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, तो उस पर भी एक video बना दिया जाएगा। बाकी video कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।